Chhapra के मांझी में एक युवक की हत्या के बाद आक्रोशित लोगों ने 5 फरवरी को मुखिया प्रतिनिधि के घर व पोल्ट्री फार्म में आग लगा दी। दो लड़कों के मौत के कारण ये घटना का अंजाम दिया गया है। लड़कों को रूम में बंद कर पीटने का वीडियो सामने आया है, जिससे आक्रोशित लोगों ने मुखिया के घर में घुसकर तोड़फोड़ और संपत्ति को जला दिया।
देखिए सर ये किस तरह ये इस इस ट्रैक्टर को क्या हाल किया है ये देखिए सर। ये घर में घुस कर क्या किया है लोग सर।
गेहूँ चावल कुछ नहीं है कपड़ा लता सब कुछ जर गया है।
जी, हमने इसमें जांच का आदेश दिया है, इसमें जांच की जाएगी, क्या किसकी भूमिका रही, इसकी पूरी जांच की जाएगी। अगर कोई दोषी पाया जाता है, किसी स्तर से लापरवाही या और कुछ पाया जाता है तो अवश्य कार्रवाई की जाएगी। अभी तक दो व्यक्तियों की अरेस्टिंग हुई है इस कांड में, बाकियों को चिन्हित करके हम लोग गिरफ्तारी के प्रयास कर रहे हैं। मेरी जनता से ये अनुरोध रहेगा कि शांति व्यवस्था बनाए रखें, आपस में ना लड़ें। इस प्रकार की घटनाओं से पुलिस का ध्यान जो है अपराधियों के विरुद्ध एक्शन करने की जगह यहाँ केंद्रित हो जाता है। कृपया शांति बनाए रखें, पुलिस अपना काम कर रही है, कोई भी अपराधी बचेगा नहीं, ना तो कोई अपराधी को बख्शा जाएगा और ना ही कोई जो अपने हाथ में कानून ले रहा है उसको बख्शा जाएगा।
ये इस इस ट्रैक्टर को क्या हाल किया है ये देखिए सर। ये घर में घुस कर क्या किया है लोग सर।
गेहूँ चावल कुछ नहीं है कपड़ा लता सब कुछ जर गया।
राजनीतिकार प्रशांत किशोर ने फिर एक बार नीतीश कुमार पर निशाना साधा है। प्रशांत किशोर ने बड़ा खुलासा करते हुए कहा कि 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले ही नीतीश कुमार से डील हुई थी। नीतीश कुमार 2019 में ही एनडीए को छोड़ने वाले थे। समस्तीपुर रेल मंडल के पंडौल स्टेशन से लोहट चीनी मिल के लिए सालों पहले पूर्व मध्य रेलवे ने लाइन बिछाई थी। चीनी मिल के बंद हो जाने के बाद इस रेल लाइन पर ट्रेनों की आवाजाही भी बंद हो चुकी थी। इस रेल को स्क्रैप के रूप में ऑक्शन किया जाना था, लेकिन ऑक्शन से पहले ही पंडौल स्टेशन से लोहट चीनी मिल तक जाने वाली रेल लाइन को दो किलोमीटर की पटरी की चोरी हो गई। कटिहार में अपनी समाधान यात्रा के दौरान मीडिया कर्मियों से बात करते हुए बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने कहा कि जीविका दीदी शानदार काम कर रही हैं और इस मॉडल ने बड़े पैमाने पर महिलाओं का सशक्तिकरण सुनिश्चित किया है। उन्होंने दुनिया भर में सराहना मिल रही है। उनके कार्यों और जीविका मॉडल की प्रशंसा विकसित देशों में भी हो रही है।
अडानी विवाद पर कांग्रेस आज करेगी राष्ट्रव्यापी विरोध प्रदर्शन। पार्टी ने जीवन बीमा निगम एलआईसी के कार्यालयों और भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई के शाखाओं के सामने देशव्यापी विरोध प्रदर्शन करने का फैसला किया है। बाल विवाह के खिलाफ चलाए जा रहे अभियानों में पुलिस ने शनिवार तक दो हज़ार दो सौ अंठावन लोगों को गिरफ्तार किया था, जिनमें से इस तरह की शादियां करने वाले हिंदू और मुस्लिम पुजारियों को शामिल किया गया था। पुलिस ने कुल 8000 आरोपियों की सूची बनाई है। समस्तीपुर जिले के मथुरापुर ओपी के बाजार समिति के पास रविवार को जाम हटाने के दौरान हुए विवाद के बाद दरोगा उमाकांत यादव को ई रिक्शा चालक ने चाकू मारकर जख्मी कर दिया। ये पाँच जज आज लेंगे शपथ। justice पंकज मित्तल वर्तमान में राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। इससे पहले वे जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश थे। मुख्य न्यायाधीश के रूप में अपनी पदोन्नति से पहले वह इलाहाबाद उच्च न्यायालय के न्यायाधीश थे। justice पीवी संजय कुमार 2021 से मणिपुर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं। इससे पहले वह पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के न्यायाधीश थे। इन्होंने आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में भी काम किया है। न्यायमूर्ति कुमार को अगस्त उन्नीस सौ अट्ठासी में आंध्र प्रदेश के बार काउंसिल के सदस्य के रूप में नामित किया गया था। न्यायमूर्ति अहसानुद्दीन अमानुल्लाह वर्तमान में न्यायमूर्ति अहसानुद्दीन अमानुल्लाह पटना उच्च न्यायालय के न्यायाधीश हैं। 2011 में पटना उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में पदोन्नत हुए, फिर उन्हें 2021 में आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय में स्थानांतरित कर दिया गया। इसके बाद उन्हें जून 2022 में पटना उच्च न्यायालय में स्थानांतरित कर दिया गया। justice मनोज मिश्रा वर्तमान में मनोज मिश्रा इलाहाबाद उच्च न्यायालय के न्यायाधीश हैं। इन्होंने 2011 में न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। न्यायमूर्ति मिश्रा को 12 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठासी को एक वकील के रूप में नामित किया गया था। इन्होंने इलाहाबाद उच्च न्यायालय के दीवानी, राजस्व, आपराधिक और संवैधानिक पक्षों में अभ्यास किया था। Justice Sanjay Karol justice Sanjay Karol को 11 नवंबर 2019 को पटना हाई कोर्ट के चीफ justice के रूप में नियुक्त किया गया था। आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए देखते हैं current affairs. भारत ने अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन में कांगो देश के शामिल होने का हाल ही में स्वागत किया है।
प्रशांत अग्रवाल लाओस देश के लिए भारत के अगले राजदूत नियुक्त हुए हैं। प्रमिला जयपाल यूएस इमिग्रेशन की रैंकिंग सदस्य नामित हुई हैं। कल सात फरवरी है और कल के दिन ही रोज डे मनाया जाता है। वैलेंटाइन वीक भी शुरू हो रही है कल। वैलेंटाइन सप्ताह आधिकारिक तौर पर रोज डे से शुरू होता है। सचिंद्रनाथ सन्याल, इनकी जन्म 3 अप्रैल 1890 को ब्रिटिश इंडिया काल में हुआ था और इनकी मृत्यु 7 फरवरी उन्नीस सौ बयालीस को गोरखपुर में हो गई थी। सचिंद्रनाथ सन्याल हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी के सह संस्थापक थे। हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी जो 1928 के बाद हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन बन गई थी। इस एसोसिएशन को ब्रिटिश साम्राज्य के खिलाफ सशस्त्र विद्रोह करने के लिए बनाया गया था। सचिंद्रनाथ सन्याल चंद्रशेखर आज़ाद, जतीन्द्र नाथ दास और भगत सिंह जैसे क्रांतिकारियों के गुरु थे। शिक्षा विभाग द्वारा डीईओ और डीपीओ को दिए गए निर्देश में कहा गया है कि हाई कोर्ट के आदेश के आलोक में जब तक यह जांच नहीं हो जाती है तब तक इसका अनुदान राशि स्थगित रहेगा। अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह ने बताया कि 10 फरवरी तक जांच रिपोर्ट मांगी गई है। यह जांच बिहार के मदरसों में गड़बड़ी के विरुद्ध है। अगर आप खेलो इंडिया यूथ गेम 2023 में भाग लेना चाहते हैं तो दिए गए स्क्रीन पर लिंक पर जाकर आप फॉर्म भर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।